Hi Friends, हाल ही में reliance jio की तरफ से एक एप्लीकेशन लॉन्च हुई है जिसका नाम है Jio POS Lite App। ये ऐप बेसिकली क्या करती है, इस एप्लीकेशन की हेल्प से आप अदर जियो नंबर पे recharge कर सकते हो और कमीशन कमा सकते हो और एक अच्छा पैसा कमा सकते हो, ठीक है। इस एप्लीकेशन में कैसे रजिस्टर करते हैं, कैसे इसको यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस video में बताऊंगा। ये एप्लीकेशन आपको यूज़ करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, कितना आपको बेनिफिट मिलेगा, कितना आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, किन लोगों को यूज़ करना चाहिए, किन लोगों को यूज़ नहीं करना चाहिए, जितनी भी सारी बातें हैं इस video में हम डिस्कस करेंगे। और इस video को देखने के बाद जो भी कन्फ्यूज़न आपके माइंड में होगा वो सारा का सारा दूर हो जाएगा। सो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राम और आप देख रहे हैं Ram technical trick YouTube channel. तो आइए शुरू करते हैं।
अभी सब्सक्राइब करें Ram technical trick YouTube channel को और इस बेल आइकन को भी प्रेस करें हमारी आने वाली सभी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Friends, video में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आपको ये जानकारी पसंद आती है तो प्लीज़ यार इस video को Like करना, शेयर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। तो सबसे पहले Friends हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जाना है प्ले स्टोर पे और वहाँ पे हमें सर्च करना है Jio POS Lite App। और सर्च करने के बाद Friends इस तरह का इसका एक आइकन है, आप देख लीजिए, और आपको ये करना है इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद Friends आपको करना होगा ओपन, और ओपन करने के बाद आप देखेंगे कि आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपको इन तीन चीज़ों की परमिशन देनी है, पहला कॉन्टैक्ट, दूसरा लोकेशन और तीसरा मीडिया। तो मैं यहाँ से कर देता हूँ अलाउ। अलाउ करने के बाद इन तीनों को मैं करता हूँ यहाँ पे अलाउ, और उसके बाद मुझे दिखेगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। अब मैं यहाँ पे फर्स्ट टाइम अगर कर रहा हूँ तो मेरे को करना है साइन अप, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। और साइन अप पे क्लिक करने के बाद Friends मेरे को एक ईमेल एड्रेस देना है और एक जियो का नंबर देना है, ठीक है। तो मैं दोनों चीज़ें यहाँ पे देके और जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं दोनों चीज़ें देके और जनरेट ओटीपी पे कर दूंगा क्लिक, और उसके बाद ओटीपी आएगा जो मुझे इसमें डालना है, ठीक है, वेरीफाई कराना है। तो कैसे कराते हैं, फटाफट से मैं भर देता हूँ ये जो भी सारी डिटेल है वो। Friends ईमेल आईडी डालने के बाद और, अ, मोबाइल नंबर डालने के बाद मैंने ओटीपी वेरीफाई करा लिया है। अब यहाँ से मेरे को तीसरा जो टास्क है वो करना है अपनी लोकेशन को वेरीफाई कराना। तो मैं यहाँ पे चूज़ योर लोकेशन पे क्लिक करके और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अपनी जो लोकेशन है उसको कर देता हूँ अलाउ। और उसके बाद Friends यहाँ पे I agree और इन दोनों पे मेरे को करना है टिक, और उसके बाद हमें करना है कंटिन्यू पे, ठीक है। तो जैसे ही Friends मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा मेरे को एक दूसरा इंटरफेस दिखेगा। आ, यहाँ पे आप देखोगे कि मैंने सक्सेसफुली क्या कर लिया है, इसमें आ, साइन इन कर लिया है, साइन अप कर लिया है। अब मेरे को साइन इन करना है, ठीक है। तो साइन इन करने के लिए मैं यहाँ डालूंगा सेम अपना मोबाइल नंबर डालूंगा, उसके बाद जनरेट ओटीपी पे क्लिक करूँगा। ओटीपी Friends यहाँ पे आएगा।
ओटीपी मैं कराता हूँ वेरीफाई, और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे को एक एम पिन जनरेट करना पड़ेगा। ये एम पिन फ्रेंड्स आप जब भी recharge करोगे तब आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। तो कोई सा भी एक 4 डिजिट का आप एम पिन यहाँ पे सेट कर लीजिए, 1122, और उसके बाद आपको क्या करना है, सेटअप पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप सेटअप पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद यानी कि आपने इसमें सक्सेसफुली साइन इन कर लिया है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, सबसे पहले आप यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस देखोगे। सबसे पहला जो ऑप्शन आपको दिख रहा है वो दिख रहा है recharge का। यहाँ पे क्लिक करके आप नंबर डाल के recharge कर सकते हो। दूसरा है माई अर्निंग का। यहाँ पे आपकी अर्निंग, आपका कमीशन शो होगा जितना भी आपने कमाया होगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिखेगा लोड मनी। यहाँ से आप क्या करोगे, आप अपने डेबिट कार्ड के थ्रू या फिर किसी भी नेट बैंकिंग के थ्रू, यूपीआई आईडी के थ्रू आप यहाँ पे इस वॉलेट में पैसे ऐड करोगे ताकि आप recharge कर पाओ। और फोर्थ आप यहाँ पे देखोगे पासबुक। तो इस पासबुक में फ्रेंड्स आप 20 डेज़ का रिकॉर्ड रख सकते हो, ये रिकॉर्ड देख सकते हो कि 20 दिन पहले या फिर बीस, विद इन ट्वेंटी डेज़ आपने किस किस नंबर पे recharge किया और कितने कितने का recharge किया। तो 20 दिन का यहाँ पे रिकॉर्ड रहता है। सबसे पहला काम यहाँ पे फ्रेंड्स आपको जो करना है वो करना है लोड मनी। यहाँ पे आप जाओ, लोड मनी पे क्लिक करके यहाँ पे आपको ऐड करना है मनी, ठीक है। अगर आप 500 रुपीज़ ऐड करेंगे तो आप यहाँ पे देखोगे आपको बीस रुपये एट थ्री यानी कि बीस रुपये का जो आ, आपको एक तरह से बोल सकते हैं ये आपका इंसेंटिव हो गया एक तरह से, और या फिर हम इसको बोल सकते हैं ये हमारा कमीशन हो गया, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से एक पाँच सौ का हटा के हज़ार का अगर इस वॉलेट में ऐड कराते हैं तो आप देखोगे कि इकतालीस रुपये हमें क्या है एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, ठीक है। यानी कि फ्रेंड्स आपको क्या है 4.1% का यहाँ पे कमीशन मिलेगा, आप कुछ, आ, कितना भी recharge करेंगे, ठीक है। तो आपको जो भी आपको यहाँ पे क्या करना है, मिनिमम या फिर मैक्सिमम आपको थाउजेंड रुपीज़ ऐड करके यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करके पेटीएम या फिर नेट बैंकिंग या फिर डेबिट कार्ड, यूपीआई किसी के भी थ्रू आप यहाँ से क्या कर सकते हो, इस वॉलेट में पैसे ऐड कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहला टास्क आपको क्या करना है, इस वॉलेट में पैसे ऐड करने हैं, करीब हज़ार रुपये डालने हैं। डालने के बाद सपोज़ यहाँ से आप डाल दोगे, उसके बाद आप यहाँ से क्या कर सकते हो, recharge पे क्लिक करके आ, अभी आ, क्या कर सकते हो, यहाँ से किसी भी नंबर को recharge कर सकते हो, ठीक है। तो आपका जो कमीशन होगा वो होगा 4.1% का, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आप देख रहे हो agent does not have sufficient balance, ठीक है। मैंने कोई बैलेंस ऐड नहीं किया इसलिए यहाँ पे नंबर नहीं दिखा रहा है, वरना आप यहाँ पे नंबर डालोगे, नंबर डाल के सिंपली recharge कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब हम यहाँ से समझ लेते हैं कि ये एप्लीकेशन कितना आपके लिए फ़ायदेमंद है और किन-किन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है, किनको यूज़ करना चाहिए, किनको यूज़ नहीं करना चाहिए। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको इसके एडवांटेज बताऊंगा, पॉजिटिव पॉइंट बताऊंगा। तो अगर आप एक रिटेलर हैं, आपकी एक Mobile recharge की दुकान है और आप recharge वगैरह करते हैं, तो ऐसे केस में आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करके एक अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। दूसरे के, केस में फ्रेंड्स ये हो सकता है कि आपका एक बहुत बड़ा फ्रेंड सर्कल है, आपकी एक बहुत बड़ी फैमिली है जिनका नंबर आपको recharge करना होता है, तो ऐसे में आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन करके बहुत अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं उनके मोबाइल पे recharge करके। अब अगर मैं इसके डिसएडवांटेज की बात करूं तो इसके दो डिसएडवांटेज मेरे को लगे, जिसमें पहला डिसएडवांटेज ये है कि आप इस एप्लीकेशन में जितना भी कमीशन कमाएंगे उसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, उसका सिर्फ आप recharge कर सकते हो। सपोज़ करो कि आपने नंबर्स पे recharge करके तीन सौ रुपये का कमीशन कमाया, तीन सौ चार सौ रुपये का, और आप उस एप्लीकेशन, आप उस पैसे को विड्रॉल करना चाहते हो किसी पेटीएम में या फिर किसी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो आप नहीं कर सकते, आपको उस मनी का recharge करना होगा। दूसरा जो इसका डिसएडवांटेज है वो ये है कि आपको एक्स्ट्रा कोई ऑफ़र नहीं मिलेगा, यानी कि कभी-कभी क्या होता है कि अगर आप इतना recharge कर दोगे तो आपको इतना बोनस मिलेगा या फिर इतना आपका कमीशन हो जाएगा, तो इस तरह का कोई भी कमीशन इसमें नहीं है। इसमें कमीशन फिक्स है 4.1% का, ठीक है। तो आपको ये एप्लीकेशन यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। I hope आपको ये जो जानकारी है वो पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है फ्रेंड्स तो प्लीज़ यार इस video को Like करिए, शेयर करिए और उन लोगों तक पहुंचा दीजिए यार जिनको इनकी ज़रूरत है। आपने इस video को देखा, मुझे टाइम दिया, उसके लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।